दोस्तों नमस्कार, Sir Kailash Vishwakarma YouTube channel में आपका स्वागत है। और बाल विकास शिक्षा शास्त्र से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नावली के हमारे वीडियो प्रतिदिन आपको प्राप्त हो रहे हैं। प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा की तैयारी कराने के लिए हम आप सभी को यह पूरे पाठ्यक्रम के अनुसार वीडियो उपलब्ध करा रहे हैं। यदि आप चाहते हैं तो हम इनकी प्रश्नोत्तरी को और आगे बढ़ा सकते हैं और इन्हें अधिक प्रश्नों को इसमें लेकर ऑनलाइन भी हम इसे प्रारंभ कर सकते हैं। आज हम बात करने वाले हैं सामाजिक निर्माण में जेंडर की भूमिका, लिंग भेद और शैक्षिक प्रथाओं से संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं उन पर आज बात करने वाले हैं। और ये पहला जो प्रश्न है, देखिए आपकी लिंग पहचान, जो लिंग पहचान विकृति पाई जाती है। अब इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं और चार ऑप्शन में देखिए, पहला है केवल स्त्रियों में, दूसरा केवल पुरुषों में, सा नंबर है उपयुक्त दोनों में और द नंबर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब होगा आपके सामने ए, उपयुक्त दोनों की बात यहाँ पे की जाएगी। सा नंबर का बिल्कुल सही जवाब होगा, आप देखिए उपयुक्त दोनों में। क्वेश्चन नंबर दूसरे की बात हम करने वाले हैं यहाँ पर, और एक क्वेश्चन है कि लिंग पहचान संबंधी भूमिका, लिंग पहचान की जो भूमिका है वह क्यों आवश्यक है। यहाँ बताया गया पहला स्वास्थ्य समायोजन हेतु व सर्वांगीण विकास हेतु, सा नंबर अपनी पहचान स्थापित करने हेतु, द नंबर उपयुक्त सभी। और इसका सही जवाब क्या होगा आपके सामने ये रहा, उपयुक्त सभी, क्योंकि लिंग पहचान के लिए स्वास्थ्य समायोजन आवश्यक है। इसके बाद सर्वांगीण विकास की आवश्यकता होती है, अपनी पहचान स्थापित करने के लिए भी आवश्यकता होती है, इसलिए सही जवाब उपयुक्त सभी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखते हैं हम कि पुरुषत्व स्त्रीत्व की प्रवृत्ति का वर्णन किया जाता है, अर्थात वर्णन किसने किया है, किसने बताया है पुरुषत्व और स्त्रीत्व के विषय में। आ नंबर का देखिए आप, युंग ने, फ्रायड ने, सुलिवन ने या मरे ने। और सही जवाब आपका ए रहा, उत्तर फ्रायड ने। जो फ्रायड हैं इन्होंने पुरुषत्व और स्त्रीत्व के विषय में बताया है। क्वेश्चन नंबर चार, ऐसे पहले विद्वान का नाम बताइए जिन्होंने व्यक्तित्व विकास में लिंग को बहुत अधिक महत्व दिया है। ऐसा ऐसे कौन से विद्वान पहले हैं जिनने व्यक्तित्व विकास में लिंग को बहुत अधिक महत्व दिया, ऐसे का हमें नाम बताना है। और पहला है सिगमंड फ्रायड, दूसरा शिली, सुलिवन, सा नंबर लेविस और द नंबर एडलर। और इसका सही जवाब ए रहा, सिगमंड फ्रायड। तो यहाँ पर हम देखेंगे आ नंबर में सिगमंड फ्रायड नाम आ जाएगा। आगे देखते हैं, एक बालक की माँ की ओर उन्मुख होता है। एक बालक जो है माँ की ओर उन्मुख होता है, वह पिता का अधिकार लौटाना चाहता है। यह ग्रंथि कहलाती है। जो बालक होता है वो एक माँ की ओर उन्मुख होता है, यानी रुझान उसका बालक का माँ की ओर अधिक होता है और पिता का जो अधिकार है उसे लौटाना चाहता है। यह ग्रंथि क्या कहलाती है? तो पहला नंबर देखिए आप, पहला नंबर है इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स, एडिपस कॉम्प्लेक्स, मनोरचना या आर्किटाइप। और इसका सही जवाब जो होगा वो ए रहा ब नंबर का कि इडिपस कॉम्प्लेक्स, ये सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर छठवा लेते हैं। फ्राइड के अनुसार, जो फ्राइड है मनोवैज्ञानिक, इनके अनुसार ज्ञानेंद्रिय अवस्था, ज्ञानेंद्रिय अवस्था है सात से दस वर्ष की, बारह से बीस वर्ष की, बारह से सोलह वर्ष की या सोलह से अठारह वर्ष की। और आपको इनमें से बताना है सही जवाब। तो सही जवाब ए रहा आपके पास, बारह से जो बीस वर्ष की आयु होगी वह ज्ञानेंद्रिय अवस्था कहलाएगी। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। आपको यदि यहाँ पे और भी प्रश्नोत्तरी चाहिए तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें, जिससे हम और भी प्रश्नों को यहाँ समाहित करें। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।